हेलो बच्चों, मैं GUDDU SIR आप सभी के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज मैं देखिए आपके सामने ये बुक, बुक लेकर आया हूँ। इस बुक का नाम है मैट्रिसेस एंड अलजेब्रा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसमें स्टूडेंट्स देखिए हम यहाँ पर लेसन टू स्टार्ट किए हैं। ठीक है, लेसन वन से कोई मतलब नहीं है, लेसन टू से यहाँ पर मतलब है rank of matrix से। ठीक है, तो rank of matrix यहाँ पर स्टार्ट किया हूँ, जिसका 2.1, 2.2 हमने प्र-, अपने वीडियो में जो है बना करके प्ले लिस्ट में रख दिया है। ठीक है, और अब यहाँ 2.3 चल रहा है, जिसका क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 का फर्स्ट हमने बना दिया है। ठीक है, अब ये 3 का सेकंड वाला पोर्शन में लगाने जा रहा हूँ, सेकंड नंबर। तो देखिए स्टूडेंट, इसमें लिखा क्या है, इसमें लिखा हुआ है reduce the following matrices to their normal form and hence find their rank. तो स्टूडेंट यहाँ पर एक matrix है, ठीक है, यहाँ पर देखिए matrix में लिख दे रहा हूँ, ठीक है, इसको लेट कर लेता हूँ ए बराबर, ठीक है स्टूडेंट, और देखिए क्या लिखा है 1 3 और यहाँ माइनस का 2 है, और स्टूडेंट यहाँ लिखा है 2 4 3, आगे क्या लिखा है 0 1 2 लिखा है, फिर माइनस वन टू फाइव लिखा है। ये है स्टूडेंट्स matrix. ये लखनऊ university में 2010 में पूछा भी जा चुका है ये वाला प्रश्न। ठीक है, आप यहाँ पर चाहो तो देख भी सकते हो, लखनऊ university में 2010 में पूछा जा चुका है, देख लीजिए। ठीक है स्टूडेंट, तो स्टूडेंट देखिए मैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूँगा। ठीक है, चलिए देखते हैं, इस पर हम डिस-, डिस्कस करते हैं। बुक देख लीजिए, ये जो है किसका है, अपसाइलन का है। ठीक है, और ये किसके द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, dr.vinodkumar के द्वारा। तो स्टूडेंट जो है देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाएगा। देखिए स्टूडेंट, जैसे हमारे पास ये है तो इसको जो है हम, अ, जो है देखिए हमारी बात समझिएगा, इसको हमको normal form में चूँकि रिड्यूस करना है इसको, तो देखिए यहाँ पर जब normal form की बात आ जाती है, ठीक है, तो वहाँ पर रो और कॉलम हम दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे रो भी लगा सकते हैं, कॉलम भी लगा सकते हैं, और चाहे तो दोनों एक साथ लगा दें। तो दोनों बातें एकदम क्लियर हो गई होंगी। दूसरी चीज़ यहाँ पर स्टूडेंट्स देखिए, इसको जो है किससे लगाना चाहिए हमको, जब कभी भी आपसे इस तरह पूछे तो आपको जो है यहाँ पर ट्रांसमिशन जो है इस्तेमाल कर देना चाहिए। रो जो है आप या तो रो से लगाइए या तो ठीक है आप कॉलम से लगाइए, दोनों से लगाइए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए हमको क्या करना होता है, सबसे मैं आपको टेक्निक पहले बताता हूँ। पहले यहाँ पर देखिए कितने रो हैं, 1 2 3, तो ये हो गया 3, इसका 3, और खड़ा खड़ा के देखिए कितने कॉलम है, 1 2 3 4 है। तो स्टूडेंट ये जो matrix हमारा है ये 3 क्रॉस 4 का matrix है। तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या करेंगे, चलते हैं इसमें जो है जो है ऑपरेशन स्टार्ट कर दें लगाना। देखिए स्टूडेंट कभी भी 3 क्रॉस 4 का मतलब कोई matrix हो तो पहले आप लिखो 3 हो गया और ये 4 हो गया। तो स्टूडेंट हमारा वर्क क्या होता है, ये 4 हो गया। तो स्टूडेंट हमारा वर्क क्या होता है कि देखिए, देखिए ये वाला जो एलिमेंट होता है ये हमेशा 1 होना चाहिए। क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए। ठीक, दूसरी चीज़ यहाँ पर ध्यान दो, अगर नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे, रो को रो से चेंज करके या कॉलम को कॉलम से चेंज करके वहाँ पर करेंगे 1। पहली बात।
दूसरी बात, फिर हम इसको जीरो बनाने की कोशिश करते हैं, फिर इस नंबर पे जो होता है उसको जीरो, फिर इस नंबर पे जो होता है उसको जीरो, बस इतने काम करते हैं। अगर किसका हो, थ्री क्रॉस फोर का हो मैट्रिक्स। फिर स्टूडेंट क्या करते हैं, इसको जीरो बनाने का प्रयत्न करते हैं, इसको जीरो बनाने का प्रयत्न करते हैं, फिर आगे फिर जितना होगा अपना प्रयत्न करेंगे, और इस प्रकार से यहाँ पर एक आइडेंटिटी एलिमेंट बनाते हैं। बात समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तो चलिए पहले काम करते हैं। देखिए यहाँ पर देखते हैं वन है कि नहीं है, बिल्कुल वन है, लीडिंग नंबर हमारा वन है। अब इसको जीरो बनाना है स्टूडेंट, इसको जीरो बनाना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले इसको जीरो बनाना है, तो ये तो भाई कौन सा है, ये ये तो हमारा are to है, तो स्टूडेंट लिखेंगे R two replaced by R two. अब ये जो है जीरो कब हो सकता है, जब इसमें से ऊपर वाला सब्ट्रैक्ट कर दो किसको, आर वन को थ्री से मल्टीप्लाई करके, देखो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे स्टूडेंट तो ये थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, और थ्री से थ्री जाएगा तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो स्टूडेंट और दूसरी चीज़ यहाँ पर आप समझिएगा, दूसरी चीज़ और अब आर थ्री इसको लेते हैं आर थ्री, ठीक है। अब ये जीरो कब हो सकता है, इसमें भी हम अगर देखिए ये आर थ्री लाइन है, यहाँ माइनस टू है, और इसमें अगर इसको जोड़ दें, देखिए आर थ्री यहाँ पर तो, तो आर थ्री यहाँ भी लिखना पड़ेगा, ये बात तो मैंने पहले बता दिया है। अब इसमें देखिए हम आर वन जोड़ रहे हैं, लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके आर वन जोड़ रहे हैं, तो बेटा टू से मल्टीप्लाई करने से क्या फ़ायदा हुआ, टू वन जा टू होगा। अब देखिए माइनस टू में प्लस टू ऐड करोगे तो जीरो हो जाएगा ये वाला, कि नहीं। तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं, समझाते हैं, बताते हैं किस प्रकार से सॉल्व होगा। हंड्रेड वन परसेंट आपके एकदम अच्छे समझ में आ जाएगा। तो स्टूडेंट सबसे पहला काम क्या होगा उसको देखते हैं यहाँ पर हम। देखिए सबसे पहले काम है कि यहाँ पर इसके जो है, इसके सिमिलर जो है यहाँ पर आपका मैट्रिक्स बनने जा रहा है। काम किसमें हो रहा है, are to में और आर थ्री में। तो आर वन को एज इट इज़ आप लिख दोगे, उसमें कोई चेंजिंग आप नहीं करने वाले हो। देखिए आपने लिख दिया। आप स्टूडेंट क्या कर रहे हो, आर वन में थ्री से मल्टीप्लाई करने जा रहे हो, कर दो थ्री से मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री जीरो जा जीरो, थ्री वन जा माइनस थ्री। अब क्या लिखा है स्टूडेंट, ये कौन सी लाइन है, अब ये टू आर, ये टू आर वन है स्टूडेंट, क्या है ये लाइन, टू आर वन है। तो कह रहा है कि are to में ओ अच्छा थ्री आर वन है, ठीक है, तो ये थ्री आर वन है। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए हमारी बात समझिएगा, क्योंकि मैंने थ्री से मल्टीप्लाई किया ना, देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री जीरो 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 और थ्री वन जा माइनस थ्री। तो स्टूडेंट क्या लिखा है कि are to से थ्री आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है, तो are to कौन सी लाइन है, ये are to line है। अब इसमें से थ्री आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है, तो पहला पहले से सब्ट्रैक्ट होगा जीरो होगा, फोर से सिक्स सब्ट्रैक्ट होगा तो माइनस का टू हो जाएगा, वन से जीरो होगा तो वन हो जाएगा, टू से स्टूडेंट जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आपका फाइव हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ तक तो एकदम अच्छे से आ गया होगा। अब स्टूडेंट मैं इसको मिटा दूंगा। अब स्टूडेंट आगे क्या कह रहा है, कह रहा है कि देखिए अब सेकेंड नंबर में फिर कह रहा है कि आर वन में टू से मल्टीप्लाई करिए, तो आर वन पहले टू से मल्टीप्लाई कर लो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू जीरो जा जीरो, टू वन जा टू, तो ये क्या है स्टूडेंट टू आर वन हो गया, हो गया नहीं हो गया। अब स्टूडेंट क्या करना है, आर थ्री के साथ में टू आर वन को जोड़ना है, तो आर थ्री सबसे नीचे है आर थ्री लाइन और टू आर वन ये है, तो जोड़िए जी, देखिए माइनस टू में प्लस टू जुड़ेगा तो जीरो हो जाएगा, इसमें इसको ऐड करोगे तो सेवन आ जाएगा। स्टूडेंट इसके साथ इसको ऐड करेंगे तो ये आपका टू ही रहेगा, फाइव में माइनस टू ऐड करेंगे तो थ्री आ जाएगा, और इसको मैं मिटा दिया हूँ, ठीक। तो जो था उसमें मैंने वही किया। अब स्टूडेंट अगला काम क्या होता है, अगला काम होता है कि मैं इसको जीरो करूँ, ये नंबर जीरो करूँ। तो ये नंबर जीरो कैसे हो सकता है, देखिए ध्यान दीजिएगा। तो इसको जीरो करना है मुझे स्टूडेंट, तो मैं क्या करूँगा, लिखूँगा आर थ्री रिप्लेस बाई, अब देखिए दोनों बराबर नहीं है तो हम क्या करेंगे, देखिए आर थ्री तो यहाँ लिखोगे ही, आपको तो पता है, ठीक है, और चूंकि दोनों का साइन अलग अलग है तो आर थ्री में हम स्टूडेंट are to को जोड़ेंगे, लेकिन ध्यान देना है क्या कि जो टू इसमें है, are to में देखिए टू है ना यहाँ पर, तो टू से इसमें मल्टीप्लाई कर दो, और आर थ्री में देखिए सेवन है तो सेवन से इसमें मल्टीप्लाई कर दो, अगर कम समझ में आए तो आपस में इंटरचेंज करके मल्टीप्लाई कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो आप। तो स्टूडेंट देखिए क्या हो जाएगा, मैं इसमें क्या करूँगा, टू सेवन से मल्टीप्लाई करूँगा, तो इधर लिख दे रहा हूँ सेवन जीरो जा जीरो, सेवन टू जा ये फोर्टीन हो गया, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव हो गया। स्टूडेंट इसमें कैसे मल्टीप्लाई करना है बोलो, ये देखिए, देखिए थ्री वाले में, थ्री वाले में आर थ्री में टू से मल्टीप्लाई करना है, तो टू से कर लो, टू जीरो जा जीरो, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स हो गया। अब यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा। अब स्टूडेंट देखिए इसके सिमिलर जो है ये आपका जो है अगला जो है मैट्रिक्स बन गया। स्टूडेंट देखिए काम हो रहा है आर थ्री में, बाकी तो ऐसे लिख दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो वन हो गया, टू हो गया, जीरो हो गया, माइनस वन हो गया, जीरो हो जाएगा, माइनस का टू हो गया, वन हो गया, यहाँ पर फाइव लिखा है। अब स्टूडेंट देखिए यहाँ तक तो क्लियर है। अब इसके बाद देखिए हम लोग करेंगे क्या, इसको इसको जोड़ेंगे, मतलब इन दोनों को जोड़ेंगे और कहाँ लिखेंगे आर थ्री वाले लाइन में, तो जीरो में जीरो जुड़ेगा तो जीरो ही आएगा, माइनस फोर्टीन में फोर्टीन ऐड होगा तो ये जीरो हो जाएगा, इसमें ये जुड़ेगा सात में फोर जुड़ेगा, सेवन में फोर जुड़ेगा तो इलेवन आ जाएगा, और थर्टी फाइव में फोर्टी वन ऐड होगा, वो सिक्स ऐड होगा तो फोर्टी वन आ जाएगा। तो स्टूडेंट हमारा काम कहाँ तक हो गया, यहाँ तक हो गया। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए क्या होगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, इसमें सबसे पहली बात तो आपको एक चीज़ और बता दें, देखिए कोई भी रो आपका जीरो नहीं हुआ, किसी भी हालत में नहीं होगा। आप कुछ भी करें, कोई भी रो हम इसमें क्या कर नहीं कर पाएंगे, जीरो नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सीधी सीधी सी बात यहाँ पर हो जा रही है कि ये जो है इसका रैंक थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका रैंक थ्री। ऐसे सीधा भी समझना है तो आप सीधे भी समझ सकते हो, क्योंकि कोई भी रो पूरी तरीके से जीरो नहीं हुआ। तो तीन रो ऐसे हैं जो जीरो नहीं हुए पूरी तरीके से, माने पूरी तरीके मतलब ये भी जीरो हो, ये अब इलेवन की जगह जीरो हो, फोर्टी वन भी जीरो हो, तो एक रो जीरो माना जाएगा। जैसे थर्ड रो जैसे थर्ड रो में पूरे में ज़ीरो हो, जैसे यहाँ भी ज़ीरो है, यहाँ भी ज़ीरो है, ठीक है, लेकिन इन दोनों जगह है ज़ीरो नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, ये नॉन ज़ीरो रो है। तो नॉन ज़ीरो रो कितने, वन टू थ्री, तीनों नॉन ज़ीरो रो हैं, तो इसलिए इसका रैंक तो स्टूडेंट थ्री आ जाएगा। तो चलिए इतनी बात तो आपके माइंड में आ गई है, लेकिन अभी हम नहीं कहेंगे, एकदम लास्ट में कहेंगे। तो अब आगे हम स्टूडेंट क्या करेंगे, जैसे यहाँ तक हो जाए काम, ठीक है, तो इतना काम करने के बाद में स्टूडेंट जब थ्री क्रॉस फोर का हो तो स्टूडेंट इस, इस पे पहुँच जाते हैं, इसको जीरो बनाते हैं, इसको जीरो बनाते हैं, फिर इसके बाद इसको जीरो बनाने की कोशिश करते हैं। तो स्टूडेंट मुझे इस टू को जीरो बनाना है, तो अब क्या करेंगे स्टूडेंट, इसके बाद कॉलम लगा देना चाहिए। तो क्या करेंगे, ये सी टू लाइन है स्टूडेंट, देखो ये कौन सी लाइन है, सी टू लाइन है, इसको हमको जीरो बनाना है। तो स्टूडेंट हम क्या करेंगे, लिखेंगे सी टू और फिर यहाँ पर भी सी टू लिखेंगे माइनस, इसमें किसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, देखो यहाँ टू है, अब टू जीरो कैसे हो सकता है, अगर यहाँ पर मैं सी वन में अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो काम बन जाएगा। कहने का तात्पर्य हुआ कि जो सी वन वाली लाइन है उसमें टू से मल्टीप्लाई करके अगर सी टू से सब्ट्रैक्ट कर दूँ तो हो सकता है ये। कैसे भाई, टू से मल्टीप्लाई करोगे ये क्या आ जाएगा बताओ, ये हो जाएगा two, two zero zero, two zero zero, अब टू से टू जाएगा तो जीरो हो ही जाएगा कि नहीं। तो चलिए इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर लगाता हूँ। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा क्या होगा, ये देखिए काम हो रहा है सी टू में, तो बाकी सब लिख दे रहा हूँ। और एक चीज़ देखिए ध्यान दीजिएगा, एक चीज़ और भी है, इसको भी करना है स्टूडेंट, तो यहाँ भी लिख दे रहा हूँ सी थ्री, तो स्टूडेंट क्या लिखेंगे सी थ्री और प्लस सी वन, क्योंकि यहाँ माइनस वन है, इसमें प्लस वन है, दोनों को जोड़ेंगे स्टूडेंट तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम लगाते हैं। स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, देखिए ध्यान दीजिएगा, बहुत इसमें ज़्यादा काम नहीं करना है स्टूडेंट। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, देखिए हम सी वन को तो ऐसे ही लिख देंगे वन जीरो जीरो, ठीक है स्टूडेंट। अब क्या करेंगे, सी टू से, मतलब इसमें से सी टू से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे सी वन को, लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके, तो टू वन डा टू वन जा टू, तो अब देखिए टू से टू जाएगा तो कितना बचेगा स्टूडेंट, जीरो बचेगा। अब यहाँ पर देखिए टू जीरो जा जीरो, अब माइनस टू से जीरो जाएगा तो स्टूडेंट माइनस का टू ही बचेगा। इसके बाद जीरो से जीरो जाएगा, ये भी जीरो हो गया, ठीक है स्टूडेंट। इसको मैं मिटा देता हूँ, इसका कोई काम यहाँ पर नहीं है। अब स्टूडेंट देखिए अगला वर्क क्या है, ठीक है, सी थ्री में काम हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं सी थ्री नहीं था, ये सी फोर है, तो स्टूडेंट यहाँ सी फोर बना दीजिए, ठीक है, क्योंकि सी थ्री में कोई काम नहीं करना है, क्योंकि ये तो जीरो पहले नहीं से है, तो इसको आप लिख दीजिएगा जीरो वन और यहाँ पर इलेवन है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट क्या होगा, देखिए यहाँ पर माइनस वन है, यहाँ पर प्लस वन है, जोड़ो दोनों को, जब दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस वन प्लस वन ये बेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ फाइव में जीरो ऐड करेंगे ये आपका फाइव रहेगा, यहाँ फोर्टी वन में जीरो ऐड करेंगे तो ये फोर्टी वन रहेगा।
तो उम्मीद कर रहा हूँ इतनी बातें तो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए हमारे पास, देखिए हमारा टेक्निक क्या होता है। आप देखिए जब हमारा, फिर आपको यहाँ बना देता हूँ, ठीक है, वन टू थ्री फोर। तो स्टूडेंट देखिए हमारा ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी, इधर ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो। अब स्टूडेंट हम क्या करते हैं इसके बाद, इसके बाद अपना कॉमन सेंस लगाते हैं। इधर चाहे कहीं भी, इधर क्या बनाने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट, जो देख रहे हो यहाँ पर आइडेंटिटी matrix बनाने की कोशिश करते हैं। क्या बनाते हैं? आइडेंटिटी, आइडेंटिटी matrix, चाहे वो टू क्रॉस टू का बने, चाहे थ्री क्रॉस थ्री का बने या उससे ज़्यादा बने, लेकिन कुल मिलाकर के आपको आइडेंटिटी matrix बनाना होता है। तो स्टूडेंट आप यहाँ पर क्या करोगे, देखिए मैं अगर पूरे में टू से चाहूँ तो ये जो सी टू देख रहे हो, इस सी टू में जो है मैं पूरे में क्या करूँ, माइनस टू से डिवाइड कर दिया। ठीक है स्टूडेंट, अगर मैं ऐसा करता हूँ तो स्टूडेंट क्या होगा। दूसरी बात यहाँ पर स्टूडेंट एक चीज़ और भी यहाँ समझना है कि मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि इसको मैं चाहूँ तो इसको भी जीरो बना सकता हूँ। कि किसको, ये सी फोर है ना स्टूडेंट, ठीक है, तो सी फोर लिखा है तो सी फोर लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। और इसमें से स्टूडेंट मैं सोच रहा हूँ इसको सब्ट्रैक्ट कर दूँ, किसको, इस वाले को, तो सी फोर तो यहाँ लिखने पड़ेगा माइनस, ये क्या, ये कौन सी लाइन है, सी थ्री है, लेकिन भाई यहाँ पर फाइव से वन जाएगा तो फोर बचेगा, जीरो तो होगा नहीं, तो इसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर लो स्टूडेंट, किसमें, थ्री वाले में। तो स्टूडेंट देखिए क्या होता है, ये ये देखिए ये आपका वन जीरो जीरो तो है ही है, टू से डिवाइड कर दो स्टूडेंट तो आ जाएगा जीरो वन जीरो, ठीक है स्टूडेंट। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या होगा, जीरो वन इलेवन हो गया। अब इसमें से देखिए क्या है, सी फोर से फाइव सी थ्री सेपरेट होगा, तो देखिए जीरो से जीरो जाएगा स्टूडेंट, जीरो आएगा। अब यहाँ फाइव हो गया तो फाइव से फाइव जाएगा, क्या आएगा स्टूडेंट, जीरो आ जाएगा। अब यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा स्टूडेंट, भाई फाइव से करोगे तो इलेवन फाइव या फिफ्टी फाइव। अब देखिए फिफ्टी फाइव आ गया और फोर्टी वन से सब्ट्रैक्ट होगा, तो फोर्टी वन से सब्ट्रैक्ट करो फिफ्टी फाइव, तो इसमें से तो ये जाएगा नहीं तो उल्टा घटेगा, तो फाइव से फोर जाएगा तो कितना हो जाएगा, फाइव से वन जाएगा, चूँकि पहले करो तो यहाँ फोर बचेगा, और यहाँ पर फाइव से फोर जाएगा तो वन बचेगा, तो माइनस का आ जाएगा फोर्टीन। कितना आ गया स्टूडेंट, माइनस का फोर्टीन आ गया। तो स्टूडेंट देखिए हमारा यहाँ तक का तो वर्क हो चुका है। अब एक चीज़ यहाँ पर मैं स्टूडेंट क्या देख रहा हूँ, देख रहा हूँ कि यहाँ माइनस फोर्टीन है, तो फिर से अगेन मैं चाहूँ तो यहाँ पर एक वर्क और भी कर सकता हूँ, इसको भी जीरो लिख सकता हूँ इसको। तो स्टूडेंट मैं सी थ्री में काम करने क्या जा रहा हूँ, सी थ्री, सी थ्री से अगर मैं इसको सेपरेट कर दूँ, किसको, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, सी थ्री से अगर सी टू सेपरेट कर दूँ तो ये जीरो हो जाएगा। और एक चीज़ और कर सकता हूँ स्टूडेंट, जो सी फोर है, देखिए ये लाइन है, सी फोर को मैंने स्टूडेंट क्या किया, माइनस फोर्टीन से डिवाइड कर दिया। तो स्टूडेंट ये चीज़ क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ऐसे करेंगे तो क्या बनेगा। देखिए मैं काम कर रहा हूँ थ्री और फोर में, तो वन को तो वैसे लिख देंगे, देखिए लिख दिया, टू को भी वैसे लिखेंगे, ये भी लिख दिया। और देखिए स्टूडेंट क्या होगा, थ्री वाले में देखिए क्या होगा, थ्री से टू वाला सब्ट्रैक्ट होगा तो जीरो से जीरो जाएगा जीरो, वन से वन जाएगा तो जीरो, और इलेवन से जीरो जाएगा तो इलेवन आ गया। और स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इधर वाले में इधर क्या आएगा जीरो जीरो, क्योंकि इस फोर्टीन से डिवाइड कर रहा हूँ ना इसको, तो जीरो फोर्टीन से करोगे माइनस फोर्टीन से जीरो आएगा, इसको माइनस फोर्टीन से करोगे ये भी जीरो आएगा, इसको माइनस फोर्टीन से करोगे स्टूडेंट क्या आएगा, वन आ जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद देखिए प्रिय विद्यार्थी, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, केवल क्या है थो, बस थोड़ा थोड़ा सब माइंड का इस्तेमाल करना है, जो मैंने यहाँ पर बना रखा हूँ उसी का इस्तेमाल करना है। स्टूडेंट अब मैं अगर चाहूँ तो पूरे में इसमें क्या कर सकता हूँ, इलेवन से डिवाइड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या, सी थ्री, ठीक है, डिवाइडेड बाई इलेवन। तो इलेवन से जब डिवाइड करोगे स्टूडेंट तो देखिए क्या आ जाएगा, यहाँ यह आ जाएगा वन वन जीरो जीरो और जीरो वन जीरो, और यहाँ पर स्टूडेंट क्या आएगा जीरो जीरो। और इसको देखिए क्योंकि सी थ्री में क्या कर रहा हूँ, यहाँ लिख दे रहा हूँ कि सी थ्री को इलेवन से डिवाइड कर रहा हूँ, तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। और यहाँ पर देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, जीरो जीरो वन लिखा है। तो स्टूडेंट यहाँ तक तो एकदम कंफर्म हो गया, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब स्टूडेंट इसको फिर से मिटा दे रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए हमारी जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गया स्टूडेंट, देखो देखिए one zero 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 one zero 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 one, और देख रहा हूँ स्टूडेंट ये भी हमारा जीरो होने का कगार पे है, तो स्टूडेंट इसको भी बना दो जीरो। तो ये किसमें है, सी फोर वाले में है, तो लिखेंगे सी फोर और इसमें सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ इसको सी थ्री को, तो स्टूडेंट ये क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। तो अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, ये हो जाएगा वन जीरो जीरो, ये जीरो वन जीरो, इसमें क्या आएगा जीरो जीरो वन। अब सी फोर से सी थ्री, तो फोर ये है, थ्री ये है, भाई सी फोर ये लाइन है, सी थ्री ये लाइन है, जीरो से जीरो जाएगा जीरो आ जाएगा, जीरो से जीरो जाएगा जीरो आ जाएगा, वन से वन जाएगा जीरो आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप क्या देख रहे हो स्टूडेंट, इतना इतना देखो, इतना इतना आपको क्या दिख रहा है, आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिख रहा होगा। तो लिखेंगे which is, which is in, which is in form of, form which is in normal form लिख दे रहा हूं, normal form, ठीक है, कौन सा है ये, क्या है, आई थ्री कामा जीरो, ठीक है। और यहां पर मैं बात करूं अगर रैंक की स्टूडेंट, तो रैंक क्या हो जाएगी, देखिए रैंक, रैंक, तो स्टूडेंट रैंक थ्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैंने I three लिखा है, तो अगर यहाँ थ्री लिखा रहे स्टूडेंट तुरंत समझ जाया करो कि इसका रैंक थ्री हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया और इसको देख लीजिए, कहीं पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा। तो स्टूडेंट अगर ये अच्छे समझ में आ गया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, लाइक कर दीजिए, ताकि मैं B.sc के जो है क्वेश्चन जो है बराबर बनाते रहें और आपको जो है इसका लाभ मिलता रहे। ठीक है, चलिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। और आपकी जो भी आपका जो टॉपिक चल रहा हो आपके स्कूल में, उसको ज़रूर आप जो है मैसेज बॉक्स में जो है आप टाइप करें कि सर हमारे यहाँ ये चल रहा है, मैं उस पर जो है वीडियो आपको बना के दे दूंगा। तो चलिए जो है नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं।
और अब आइए देखिए, मैं जो अभी इसके पहले बताया था वो क्वेश्चन नंबर जो है 2.3 का थर्ड का सेकंड था। देखिए मैं पहला बता चुका हूँ, दूसरा बता चुका हूँ, थर्ड का फर्स्ट भी बता चुका हूँ। ये मैं अभी जो बताया हूँ थर्ड का सेकंड है। फोर का फर्स्ट जो है मैंने प्रीवियस वीडियो में लगा दिया हूँ, ठीक है। ये फोर का सेकंड पार्ट बता रहा हूँ, ये भी क्वेश्चन 2010 में पूछा गया है, ठीक है, रोहिल में। तो अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, ये क्या है क्वेश्चन, देखिए ध्यान दीजिएगा। फोर का ये सेकेंड पार्ट है स्टूडेंट, ठीक है, किसमें से, ये dr.vinodkumar की बुक्स है, ठीक है, सभी में लगभग वही रहता है। लेट किया हूँ ए बराबर स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए क्या है, ये लिखा है वन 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 वन, फिर वन थ्री माइनस का टू वन, फिर लिखा है टू जीरो माइनस थ्री, यहाँ टू लिखा है। यहाँ पर स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा क्या लिखा है, लिखा है थ्री थ्री माइनस का थ्री, और स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है थ्री लिखा है। तो स्टूडेंट ये चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, इसमें बहुत बड़ा हमको नहीं समझ में आ रहा है कि आपको कोई दिक्कत हो रहा होगा। तो स्टूडेंट देखिए इसमें कितने रो हैं, one two three four row है, तो यहाँ फोर लिखोगे और कॉलम कितने student, one two three four column है, तो फोर लिख दिया। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिएगा कि रो कितने इसमें, थ्री रो हैं, कॉलम भी यहाँ पर जो है वो फोर कॉलम फोर रो हैं, रो कितने हैं, फोर रो हैं, गिन लीजिए one two three four, four row हैं और कॉलम कितने, फोर है। तो स्टूडेंट ये जो matrix है, ये आप जो देख रहे हो, ये फोर क्रॉस फोर का matrix है, ओके। अब स्टूडेंट देखिए मुझे क्या करना है, सबसे पहले इसमें देखिए इसका, इसका रैंक बताना है और ये भी इसमें है कि इसको भी क्या करना है, इसको रिड्यूस करना है, किसमें, normal form में रिड्यूस करना है। तो रा-, normal form में रिड्यूस करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं, बस हमने जो आपको नियम बताया बस वही नियम का पालन करेंगे। स्टूडेंट जैसे फोर क्रॉस फोर का matrix हो तो पहले हम फोर रो बनाएंगे। देखिए बना रहा हूँ यहाँ पर स्टूडेंट्स, इधर बना ले रहा हूँ वन टू थ्री फोर, ठीक है, और कॉलम कितने, one two three four column है। तो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए रो हमने बना दिया है, कॉलम हमने बना दिया है। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या होगा, यहाँ पर देखिए सबसे पहला काम हम ये देखते हैं कि ये वन है कि नहीं है, तो ये तो वन है ही है, चलिए ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर स्टूडेंट एक काम तो हो गया। दूसरा चीज़ स्टूडेंट ये देखते हैं कि ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ठीक है, तीन पॉइंट, ये कौन कौन से एक बार फिर से यहाँ बना दे रहा हूँ, कलम नहीं चला था। ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, ये जीरो होनी चाहिए। और उसके बाद किस किसको देखेंगे स्टूडेंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, मतलब ये इतने पॉइंट जो है one two three four five, इतने पॉइंट को हम जीरो बनाने का प्रयत्न करते हैं। सबसे पहला काम यही होता है। तो चलिए स्टूडेंट इसी को जो है जीरो बनाने का प्रयत्न करते हैं, क्योंकि ये फोर क्रॉस फोर का है, ठीक है, फोर क्रॉस फोर का। यही स्टूडेंट किसका होता है, थ्री क्रॉस थ्री का होता है। जैसे थ्री क्रॉस थ्री का है तो स्टूडेंट हम क्या करते हैं, ये तो इसको वन बनाने की कोशिश करते हैं, फिर इसको जीरो बनाते, इसको जीरो बनाते, इसको माने इन तीन को, इन तीन पॉइंट को हम जीरो बनाने का प्रयत्न करते हैं।
इसके बाद स्टूडेंट चलो समझ में आ गया होगा। थ्री क्रॉस थ्री वाला मैंने आपको पहले बता दिया हूँ, अगले भी जो है जो वीडियो भी सॉल्व किया उसमें बताया है। तो स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसको मुझे सबसे पहले तो इसको जीरो बनाना है, क्योंकि वन तो यही है, अब इसको जीरो बनाना है। तो ये कौन सी लाइन है स्टूडेंट, are to है। तो यहाँ लिखेंगे क्या, R two replaced by R two, और इसमें से आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है स्टूडेंट आर वन. और क्या लिखेंगे, आर थ्री में यदि स्टूडेंट क्या लिखेंगे, R three is replace by R three minus, इसमें भी से भी आर वन सब्ट्रैक्ट कर दिया स्टूडेंट, ठीक है। आगे बढ़िए, इसमें से देखिए स्टूडेंट क्या होगा, आर फोर लिया स्टूडेंट, तो R four is replace by R four minus R one, इसको इसमें भी कर दिया। चलिए ठीक, इतना तो काम आपका हो गया है। अब स्टूडेंट देखिए होगा क्या, ये ध्यान दीजिएगा, काम किसमें हो रहा है, R two R three R four में, इन्हीं तीन में हो रहा है ना स्टूडेंट। तो आर वन में तो हो नहीं रहा, तो आर वन को जैसे है वैसे लिख दो, तो वन वन टू थ्री, ठीक है स्टूडेंट। अब स्टूडेंट क्या करेंगे, वन से वन जाएगा तो जीरो हो जाएगा, टू से देखिए वन से थ्री जाएगा स्टूडेंट तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ये आपका हो जाएगा टू हो जाएगा स्टूडेंट। जीरो से टू जाएगा स्टूडेंट तो माइनस का टू हो जाएगा स्टूडेंट, और थ्री से थ्री जाएगा स्टूडेंट तो जीरो हो जाएगा। चलिए एक बात तो आपके माइंड में अच्छे से आगे होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। फिर देखिए वन से वन जाएगा स्टूडेंट जीरो, क्योंकि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि are to से आर वन घटाइए, जितना आएगा उसको are to वाली लाइन में लिख दीजिए। तो are to ये लाइन है, ठीक है, ये लाइन आपका कौन सा है, आर वन है, ये are to है, ये लाइन बेटा आर थ्री है, और ये वाला लाइन कौन सा है, आर फोर है, ठीक। चलिए तो इतनी बातें तो आपके माइंड में आ गई होंगी, ठीक है स्टूडेंट। तो क्या कर रहा हूँ, are to से आर वन को सब्ट्रैक्ट करना लिखा ना, तो मैंने सेकंड से फर्स्ट को ऐड करना, वो सब्ट्रैक्ट करना है, तो वही किया स्टूडेंट। तो देखिए सेकंड से फर्स्ट को किया तो क्या आएगा, जी वन से वन जाएगा जीरो, थ्री से वन जाएगा टू, और जीरो से टू जाएगा तो माइनस का टू, और थ्री से थ्री जाएगा जीरो हो जाएगा। अब स्टूडेंट आ जाइए आर थ्री लिखा है तो आर थ्री से आर वन ले जाइए, तो आर थ्री ये है ना स्टूडेंट, तो अब इसमें से ये जाएगा वन से वन जाएगा, क्या बचेगा आपका, जीरो बचेगा। और माइनस देखिए टू से अगर मैं किसको ले जाऊँ स्टूडेंट, वन को ले जाऊँ तो यहाँ पर माइनस का थ्री बचेगा स्टूडेंट, और थ्री से माइनस थ्री से ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, और माइनस थ्री से अगर इसको ले जाऊँगा टू को सब्ट्रैक्ट करूँगा तो स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएगा माइनस का फाइव, और देखिए थ्री से माइनस थ्री से अगर ये जाएगा तो स्टूडेंट क्या आएगा, माइनस का सिक्स आ जाएगा। देखिए स्टूडेंट मैंने ये चीज़ यहाँ पर कर दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर होगा, चलिए कोई बात नहीं है। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए क्या होता है, आर फोर पे पहुँचते हैं। तो स्टूडेंट क्या लिखा है यहाँ पर, आर फोर से आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है, तो आर फोर ये है और आर वन ये है। तो स्टूडेंट जब देखिए वन से वन जाएगा स्टूडेंट तो जीरो हो जाएगा, वन से वन जाएगा स्टूडेंट जीरो हो जाएगा, टू से टू जाएगा स्टूडेंट जीरो हो जाएगा, थ्री से थ्री जाएगा स्टूडेंट ये भी जीरो हो जाएगा। तो देखिए स्टूडेंट एक चीज़ आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि एक रो ऐसा हुआ जो पूरी तरीके से जीरो हो गया, हो गया जीरो कि नहीं हो गया। बाकी तीन रो हैं, पहला रो, दूसरा रो, तीसरा रो, तीन रो ऐसे हैं जो ज़ीरो नहीं हुए पूरी तरीके से। तो स्टूडेंट यहाँ पर समझने की बात है, आप ऐसे भी समझ गए होंगे मैं क्या कहने चाह रहा हूँ। यहाँ पर रैंक क्या होगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। बस केवल आपको तो पता ही हो चुका है कि रैंक लिख आपको माइंड में आ चुका है कि रैंक थ्री होगा। क्यों? क्योंकि एक रो पूरी तरीके से क्या हो गया, ज़ीरो हो गया है। जब एक रो पूरी तरीके ज़ीरो हो जाएगा तो इसका मतलब है कितने रो ऐसे हैं जो ज़ीरो नहीं है। तो पहला ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। तो एक दो तीन, तीन रो ऐसे स्टूडेंट जो ज़ीरो नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब जो रैंक होगा, rank of matrix होगा इसका, वो थ्री हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको normal form में ना कहते, ठीक है, तो इसको हम सीधे सीधा बता देते, ठीक है। चूँकि अब इसमें normal form में चूँकि प्रोड्यूस करना है, इसलिए मुझे वहाँ तक जाना पड़ेगा। और अगर आपसे सिंपली पूछते तो आप यही कर लेते, ठीक है। एकलन फॉर्म में इसको कन्वर्ट करके तुरंत बता देते। एकलन फॉर्म में समझते हो ना, जैसे यहाँ पर एकलन फॉर्म में क्या होता है कि जैसे डायगो इससे जो आपके रहते हैं, मतलब जो ज़ीरो है तो उसके ऊपर वाला उससे क्या होता है, उससे एक बड़ा होना चाहिए, एक बड़ा होना चाहिए प्रीसीडिंग। जैसे ज़ीरो है तो ज़ीरो के ऊपर वन हो गया, इसी तरह इसके ऊपर भी वन बना लेंगे, उसमें कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, ठीक है। तो वो एक फॉर्म में हो जाता है। तो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, देखिए इसको मुझे जीरो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसको जीरो बनाने की। तो ये जीरो कैसे हो सकता है स्टूडेंट? तो ये इसको जीरो बनाना है तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे आर, चूँकि ये आर थ्री लाइन में है, ठीक है स्टूडेंट, चलो कोई बात नहीं है। तो अब ये देखिए मैंने क्या किया है, देखिए मैंने क्या किया है, मैंने इस इतने को जीरो बना लिया है। अब अगर ये वाला जीरो नहीं बना स्टूडेंट तो मैं इसको जीरो बनाने की कोशिश अब करूंगा इसके बाद, ठीक है। अगर फोर क्रॉस फोर का है तो वही नंबर यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये वाला नंबर, इसको जीरो बनाने की कोशिश करिए। तो ये जीरो कैसे होगा भाई, आर थ्री है तो आर थ्री तो यहाँ लिखना पड़ेगा। अब देखिए मैं देख रहा हूँ कि ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट है, को किसी प्रकार से नहीं हो रहा है। तो स्टूडेंट कोई बात नहीं है, इसमें आप काम करो कि ये वाली जो लाइन देख रहे हो इसमें थ्री जैसे यहाँ ना, तो थ्री से ऊपर वाले मल्टीप्लाई, यहाँ टू है तो टू वाले से नीचे वाले में कर लो। कहने का मतलब है कि ये जो आर थ्री देख रहे हो इसमें किससे मल्टीप्लाई कर दो, टू से, और प्लस कर दो किसमें, आर टू में, और आर टू में काहे से मल्टीप्लाई करोगे, थ्री से कर दीजिए ना स्टूडेंट। मतलब इस वाले में क्या कर रहा हूँ, are to वाले में देखिए ये थ्री लिखा ना यहाँ पर, देखिए तो थ्री से मल्टीप्लाई करो इसमें, तो थ्री से करोगे zero zero three zero zero, three two जा सिक्स, ये थ्री टू जा माइनस का सिक्स, थ्री जीरो जा जीरो। अब स्टूडेंट इसमें किससे करोगे, टू लिखा है यहाँ पर, तो टू से इसमें कर दो, तो ये टू जीरो जो जीरो और टू थ्री जा माइनस सिक्स और टू फाइव जा ये टेन हो गया, भाई टू से कर रहे हो ना मल्टीप्लाई इसमें, और टू सिक्स जा माइनस का ट्वेल्व हो गया। अब स्टूडेंट क्या करेंगे हम लोग, इसको ऐड करेंगे। तो जब ऐड करेंगे स्टूडेंट तो देखिए क्या बनेगा, वन जीरो जीरो जीरो। उस स्टूडेंट इसके बाद क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, या ऐसे ना करो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ऐसे ऐसे लिखो वन वन टू थ्री। फिर उसके बाद क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पर आएगा जीरो टू माइनस का टू जीरो। अब स्टूडेंट देखिए आर थ्री में काम करना था आपको, तो आपने क्या किया है आर थ्री में, आर थ्री में यही किया ना कि दोनों दोनों को जोड़ना है भाई। देखिए ये लिखा है ना इसमें, ये चीज़, ये चीज़ यहाँ लिखा है, तो जीरो में जीरो जोड़ोगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा। सिक्स माइनस सिक्स में प्लस सिक्स जोड़ोगे ये भी जीरो हो गया, और इन दोनों को जोड़ोगे माइनस का सिक्सटीन हो गया, और इसमें इसको जोड़ोगे तो माइनस का ट्वेल्व हो गया, ठीक है स्टूडेंट। और नीचे सबसे क्या है, ज़ीरो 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 ज़ीरो, ये तो आपका हाई है। तो स्टूडेंट ये हो गया। अच्छा देख चीज़ और देखिए, इसके जो है थोड़ा सा इसको यहाँ लिख लीजिए, थोड़ा अच्छा लगने लगे। इसके सिमिलर ये है और इसके सिमिलर ये है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट मैं इसको क्या करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ। अब इसके बाद देखिए स्टूडेंट हमारा क्या आ रहा है यहाँ पर, देखिए हमारे केवल एक ही रो आपका मतलब आप आया है। तो देखिए इस फॉर्म में आपका हो गया है। जब इतना तक आप कर लो, पाँच को जीरो बना लो, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, जीरो बन जाए। तो स्टूडेंट इधर वाले जीरो बनाना शुरू करते हैं। और जब इधर वाला बनाते हैं, इधर वाले में हमेशा स्टूडेंट क्या लगाया करो, रो लगा दिया करो, रो। और जब इधर वाला बनाना हो, यही सेम चीज़ इधर करना हो, तो तुरंत वहाँ कॉलम कर देते हैं, ताकि उससे क्या होता है स्टूडेंट जल्दी लग जाता है। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या लिखेंगे हम, यहाँ की लाइन खींचेंगे। अब देखिए स्टूडेंट इसको जीरो बनाना है, इस वाले को, इसको जीरो बनाना है। स्टूडेंट कैसे जीरो बनेगा बताओ? इसको जीरो बनाने के लिए ये सी टू लाइन है ना स्टूडेंट, तो यहाँ सी टू लिखोगे तो यहाँ भी सी टू लिखना पड़ेगा। आप क्या करोगे, सी टू से सी वन सेपरेट कर दीजिए स्टूडेंट। तो देखिए सी टू से सी वन जाएगा तो वन से वन जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर आ जाइए सी थ्री लाइन में स्टूडेंट, देखिए सी थ्री में, तो सी थ्री में क्या होगा स्टूडेंट, सी थ्री से भी सी वन हम सेपरेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे सी थ्री माइनस, और यहाँ चूंकि टू था तो टू सी वन कर दिया। तो स्टूडेंट मैंने क्या किया, चूंकि यहाँ पर क्या था, टू था, तो मैंने इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो टू वन जा टू होगा। अब टू से टू जब सेपरेट होगा स्टूडेंट तो जीरो हो जाएगा यहाँ पर। अब जैसे थ्री है यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, थ्री से पहले इसमें मल्टीप्लाई करेंगे सी वन में, तो सी क्या है, ये कौन सा था, ये ये थ्री था ना, थ्री हो गया, फोर में ये, ठीक है, फोर। ये देखिए सी फोर में क्या है, देख रहे हैं यहाँ थ्री है, इसको जीरो बनाना है, तो क्या करेंगे, सी वन में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए, तो जब सी वन में थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री हो जाएगा। अब थ्री से थ्री जाएगा तो फिर ये भी जीरो हो जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ दिमाग लगा रहे हैं। तो यहाँ क्या लिखेंगे, C four is replace by C four minus three C one. तो स्टूडेंट यहाँ तक तो हो गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखिए सी, देखिए सी वन तो आपका लिखा है वन जीरो जीरो जीरो। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखो क्या करा है, सी टू से सी वन को घटाइए, तो चलो टू वन से वन जाएगा, क्या बचेगा स्टूडेंट, जीरो। टू से जीरो जाएगा स्टूडेंट, क्या आएगा, टू। जीरो से जीरो जाएगा स्टूडेंट, जीरो। जीरो से जीरो जाएगा स्टूडेंट, जीरो। चलिए हो गया। अब इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है इसको सी थ्री वाले में कह रहा है सी थ्री से टू सी वन सब्ट्रैक्ट करो, तो वही सी वन में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो में करोगे तो जीरो ही रहेगा और वन में करोगे तो टू आ जाएगा, तो टू वन जा टू। अब देखिए टू से टू जाएगा तो क्या आएगा स्टूडेंट, जीरो आ गया। अब माइनस देखिए यहाँ पर क्या, माइनस टू से जीरो जाएगा तो माइनस टू ही रहेगा, ये ऐसे रहेगा क्योंकि जीरो रहे ना उधर, तो ये इधर ही ऐसे रहेगा। क्यों? क्योंकि जीरो माइनस टू से जीरो जाएगा तो यही रहेगा, या माइनस सिक्सटीन से जीरो जाएगा तो यही रहेगा, माइनस जीरो से जीरो जाएगा, ओ जीरो से जीरो जाएगा तब भी जीरो रहेगा। अब इसी प्रकार से स्टूडेंट क्या करेंगे, इस पर आ जाएंगे सी फोर पे, तो इसमें सी वन में पहले थ्री से मल्टीप्लाई किया है, किया है ना हमने, देखो थ्री वन जा थ्री, तो थ्री से थ्री जाएगा तो क्या आएगा स्टूडेंट, जीरो हो गया, और ये जीरो से जीरो जाएगा तो स्टूडेंट आपका जीरो हो जाएगा।
ट्वेल्व से जीरो जाएगा स्टूडेंट, ये भी आपका जीरो मतलब क्या आएगा आपका माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा, और यहाँ जीरो जीरो जाएगा तो ये तो जीरो है ही है। तो स्टूडेंट यहाँ तक तो आज आ गया होगा। अब देखिए कितना आसान बता रहा हूँ स्टूडेंट, बिल्कुल आपको माइंड लगाने नहीं दे रहा हूँ। अब स्टूडेंट देखिए क्या है, ये ये सी टू लाइन है, तो आप लिखोगे सी टू और यहाँ भी रिप्लेस बाई सी टू और अपान टू कर दूंगे तो टू ये जो है वन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें देखिए स्टूडेंट क्या है, ये आप चाहो तो इसमें भी कुछ कर सकते हो। सी थ्री में C three is replace by C three upon minus को टू कर दिया। और जो सी फोर देख रहे हो स्टूडेंट, इसमें किससे डिवाइड आ रहा है, देखो इसमें ट्वेल्व से आ रहा है, माइनस ट्वेल्व से, तो सी फोर अपान माइनस का ट्वेल्व, सभी में डिवाइड करते हैं थोड़ा छोटा हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। तो देखिए स्टूडेंट हमने काम किया इसमें किया C two C three C four में, सी वन में कुछ नहीं किया तो सी वन को ऐसे लिख दे रहा हूँ, टू से डिवाइड करो जीरो वन जीरो जीरो। और स्टूडेंट इसमें देखिए किससे कर रहा हूँ, इसमें भी हम कर रहे हैं किससे बताओ, इसमें माइनस टू से, तो जीरो यहाँ पर वन आ जाएगा, इसको करेंगे टू से तो टू एट जा हो जाएगा और यहाँ पर जीरो ही है। स्टूडेंट इसमें देखिए कैसे हो रहा है, इसमें माइनस ट्वेल्व से तो जीरो जीरो माइनस ट्वेल्व से करेंगे तो वन आ जाएगा और यहाँ जीरो ही है। देखो स्टूडेंट कितना छोटा होता चला गया ना ये। अब स्टूडेंट देखिए आसान है, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं, प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। यहाँ पर आप प्रैक्टिस करते रहिए, आपको ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि जैसे आप एक बार देखो तो फर्स्ट टाइम में ही आपको जो है सब कुछ हो जाए। जैसे मान लीजिए कहीं पर भी आपको है तो आप जो है मैसेज में आप लिखिए कि हाँ सर यहाँ पर हमको दिक्कत हुआ है, तो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी इसीलिए मैं दे दे रहा हूँ कि आपको अगर कोई समस्या तो उसको आप क्वेश्चन भी भेज सकते हो मुझे, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए कि देखिए मैं इसके बाद मैंने क्या बोला हूँ कि जब ये दो ये ये देखिए ये भी हमारा क्या हो गया जीरो, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया। यहाँ पर इसको जीरो बनाने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट। किसको जीरो बनाते हैं, इसको यहाँ वाला, जैसे इधर बनाते थे वैसे इसको भी जीरो यहाँ बनाते हैं। तो स्टूडेंट ये जीरो कैसे बनेगा, ध्यान दीजिए, पूरा इधर वाला सिस्टम ही इधर वाला है एकदम पूरा। बस क्या है कि इधर हमने जो है रो लगाते हैं और इधर क्या लगा दिए स्टूडेंट, कॉलम लगा दिए। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या होगा, ये कौन सी लाइन है, ये सी थ्री लाइन है। तो यहाँ पर क्या लिखोगे, C three minus C two लिख दिया स्टूडेंट। तो अब यह ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट यहाँ मैं लिख सोच रहा हूँ ऊपर लिख दूँ, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, काम किसमें हो रहा है, सी थ्री में, तो सी वन सी टू तो लिख ही दे रहा हूँ इसे। तो देखिए क्या होगा, सी वन क्या है one zero zero zero, C two क्या है जीरो वन जीरो जीरो, ये देख लीजिए आप, ये देख लो one zero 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 one zero zero. अब इसमें देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए स्टूडेंट, सी थ्री है तो सी थ्री से सी टू कटाना है, तो जीरो से जीरो जाएगा तो जीरो हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या है, वन से वन जाएगा ज़ीरो हो गया। एट से ज़ीरो जाएगा तो एट आ जाएगा और ज़ीरो से ज़ीरो जाएगा स्टूडेंट तो ज़ीरो हो जाएगा। चलिए यहाँ तक तो हो गया। इसके बाद स्टूडेंट अगला क्या काम क्या है, देखिए यहाँ पर अगला काम है कि ये लाइन आपका सी फोर है, तो सी फोर में तो कुछ करना नहीं, तो इसको आपको जो है क्या करना होगा, लिख देना होगा। तो यहाँ हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो। देखिए स्टूडेंट कितना आसान है, बिल्कुल कुछ करना नहीं है। अब स्टूडेंट मैं देख रहा हूँ कि इसमें एट से डिवाइड भी चला जा रहा है, तो देखिए किसमें सी थ्री में, तो C three divided by eight हो गया। तो स्टूडेंट इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, खत्म हो गया सवाल, क्योंकि अब इसका कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं रह गया है। तो यहाँ पर जब एट से डिवाइड करेंगे स्टूडेंट तो देखिए क्या हो जाएगा, वन जीरो जीरो जीरो, और यहाँ पर क्या लिखा है जीरो, इसको थोड़ा सा सही लिख दूँ, zero one zero zero, eight से डिवाइड करो बेटा, तो जीरो और जीरो, और इसको एट को एट मतलब एट को एट से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा और जीरो, और यहाँ पर क्या लिखा है जीरो जीरो वन जीरो। अब स्टूडेंट देखिए हमारा ये आइडेंटिटी matrix तो बन गया, लेकिन ये बगल में वन है, तो जैसे कोई आइडेंटिटी matrix बन जाए तो उसके बगल में कोई नंबर नहीं होनी चाहिए, अगर नंबर है तो उसको जीरो कर दो तभी काम बन पाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि वन है, इस वन को भी आपको क्या करना पड़ेगा जीरो। तो क्या करोगे, ये कौन सी लाइन है, सी फोर लाइन है स्टूडेंट, तो क्या लिखोगे सी फोर माइनस आपका आ जाएगा सी थ्री आ जाएगा स्टूडेंट। तो स्टूडेंट ये क्या हो जाएगा one zero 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 one zero zero, और यहाँ पर स्टूडेंट क्या है जीरो जीरो वन जीरो। अब देखिए स्टूडेंट क्या लिखा, सी फोर से सी थ्री ले जाओ, तो सी फोर ये है, सी थ्री ये है, तो जीरो से जीरो जाएगा जीरो आ गया, जीरो से जीरो जाएगा जीरो आ गया, वन से वन जाएगा जीरो आ गया, इसमें से जाएगा ये भी जीरो आ गया। तो इस प्रकार से ये स्टूडेंट ऐसे हो गया। अब स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्या है, ठीक है, ये आपका आइडेंटिटी matrix यहाँ पर बन गया, बन गया नहीं थ्री क्रॉस थ्री का। तो लिखेंगे विच इज, विच इज क्या लिखेंगे in normal form, normal form, normal form क्या बना भाई आई थ्री, और यहाँ पर बाकी जीरो कर दीजिए, ठीक है, क्लियर हो गया नहीं हो गया, चलिए ठीक है। और एक चीज़ और भी है स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए नीचे भी जीरो है, तो यहाँ नीचे भी जीरो, यहाँ भी जीरो हो जाएगा कि नहीं स्टूडेंट, ये हो गया normal form हो गया। समझ में आ गया होगा स्टूडेंट, क्योंकि देखिए जब ये आइडेंटिटी matrix हमारा बना थ्री क्रॉस थ्री का, तो इधर भी जीरो है नीचे भी जीरो है, तो आपको बिल्कुल इधर भी जीरो बनाया नीचे भी बना दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब ये कितना है, यहाँ पर जो हमारा आइडेंटिटी matrix है स्टूडेंट वो क्या है थ्री क्रॉस थ्री का है, इसलिए क्या होगा जो rank of matrix होगा, ठीक है, इसलिए इसका जो रैंक ऑफ, रैंक ऑफ है, रैंक ऑफ ए, ए का जो रैंक होगा वो थ्री होगा स्टूडेंट। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, और इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिए। जहाँ पर भी आपको कोई समस्या हो इनबॉक्स में ज़रूर लिखिए, मैंने आपको व्हाट्सएप नंबर भी दे रखा हूँ, आप वहाँ से भी पूछ सकते हो, ठीक है, वहाँ पर वो क्वेश्चन को टैग कर दीजिए मेरे पे, ठीक है। तो स्टूडेंट अगर समझ में आ गया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दें। Thank you.